Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सभी देख सकते हैं हमारे पास है हायर सेकेंडरी एग्ज़ामिनेशन 2024, मतलब कि जो कल आपका बारहवीं कक्षा का हिंदी का पेपर होने वाला है, ये हमारे पास अवेलेबल है। आप देख लें, इसमें जितने क्वेश्चन आ रहे हैं, जितने भी मार्क्स के, इसी टाइप का आपका सेम क्वेश्चन आएगा। अगर आप ये पेपर को हल कर लेते हैं तो कल आपको 80 में से 70 नंबर तो मिल ही जाएंगे। तो चलिए देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए हैं। इसमें सबसे पहले आपको छः नंबर के सही विकल्प हैं, ठीक है, मतलब एक नंबर का एक विकल्प है जो आपको सही करना है, तो आपको पूरे छः नंबर मिल जाएंगे। आप इनमें से सभी देख लें, जैसे कि कवित्त के प्रत्येक चरण में वर्ण होते हैं, ये सभी इस टाइप के क्वेश्चन आप इनमें से सॉल्व कर लें, सभी के सही आंसर तैयार कर लें तो आपको कल बन जाएगा, ठीक है। इसमें से आप देख सकते हैं कहानी का शीर्षक जूझ का अर्थ है, तो इस तरीके के बहुत ही इजी ऑब्जेक्टिव आए हुए हैं, आप इनको कर लें, ठीक है। इसके बाद है सात खाली स्थान, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इनमें आपको सही खाली स्थान फिल करना है तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। आप इसमें से देख लें, सात में सात पूरे रट के चले जाएं, इनमें से पाँच तो कल फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। इसके बाद थर्ड है सत्य और असत्य। सत्य और असत्य में छः दिए गए हैं, छः में से छः अगर आप सही करते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। ऑब्जेक्टिव जो है आप अच्छे से पढ़ के जाएं, इसमें आपको पूरे नंबर मिल जाते हैं और कोई दिक्कत नहीं होती है, कहीं भी नंबर कटने के कोई चांस नहीं है, ठीक है। इसके बाद फोर्थ में आता है सही जोड़ी का मिलान करके लिखिए, ये भी छः नंबर की है। आप इनमें से जितने भी क्वेश्चन दिए हैं इनको आप पूरा जैसा का तैसा पढ़ लें तो कल कम से कम अस्सी परसेंट क्वेश्चन इसमें से फंसेंगे, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर एक वाक्य में लिखिए। यहाँ पर आप ध्यान दें कि एक वाक्य में लिखना है, एक शब्द में नहीं लिखना है, ठीक है। तो ये कि सात क्वेश्चन है, सात, हर क्वेश्चन एक एक नंबर का है। आप सभी का आंसर बिल्कुल एक लाइन में दें, अच्छे से दें तो आपको एक नंबर मिल जाएगा। मतलब कि सात क्वेश्चन के सात नंबर यहाँ कंफर्म हो गए। तो इस तरीके से यदि आप पूरे ऑब्जेक्टिव अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, कहीं पर भी कोई नंबर नहीं कटेगा। अब इसके बाद हम आते हैं ग्रामर पोर्शन में। आप देख सकते हैं छायावाद और रहस्यवाद में अंतर, भक्तिकालीन काव्य की चार विशेषताएं, तो ये सभी हमारे चैनल में अवेलेबल हैं। बहुत अच्छे वीडियो हैं, आप उनको ज़रूर देखें और इन क्वेश्चन को प्रिपेयर करके जाएं, क्योंकि ये क्वेश्चन जब भी आपके एग्जाम में आएंगे तो हमने इस तरीके से बताया है कि आपको पूरे नंबर मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। इस तरीके से आप अपनी जो टेक्स्ट बुक है, ग्रामर को छोड़ के फिर इसके बाद आप टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आ गए, इनको कंप्लीट कर लें। टेक्स्ट बुक के जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं इनमें से आप सभी को तैयार करके जाएं, क्योंकि जो भी अथवा में आपको दिख रहा है ये किसी न किसी रूप में आपको कल पेपर में दिखेगा ही। जैसे कि भारतेंदु युग की दो विशेषताएं, द्विवेदी युग गद्य की दो विशेषताएं, तो ये सब चैनल में अवेलेबल है। जो भी ग्रामर का पोर्शन है आपको पूरा मिल जाएगा जैसा का तैसा। आप चैनल से जाकर देखें, सर्च करें, प्लेलिस्ट अवेलेबल है, उनमें देखें। और जो भी आपको टेक्स्ट बुक का समझ आ रहा है तो वो आप अपनी बुक से पढ़ें और जो भी क्वेश्चन दिख रहे हैं उनको पक्का पढ़ के जाएं, कल पूरा फंसेगा ही। इसके बाद आप देख सकते हैं वाक्यों को निर्देशानुसार परिवर्तन कीजिए, तो एक ग्रामर सेक्शन से आ गया, आप ग्रामर से उठाकर इनको प्रिपेयर कर लें। इसके बाद आता है ये सभी जो भी दिख रहे हैं आपको तेरह चौदह पंद्रह, ये सभी क्या हैं, टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन हैं, तो आप टेक्स्ट बुक से इनको प्रिपेयर करें। इसके बाद सोलहवें नंबर का क्वेश्चन और सत्रहवें नंबर का, ये का से आया है, ये आया है साहित्यिक परिचय। तो साहित्यिक परिचय भी आप देखेंगे तो चैनल में बहुत अच्छे तरीके से बताया गया है, ट्रिक भी बताई गई है, तो आप ज़रूर देखें, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप साहित्यिक परिचय ज़रूर पढ़ के जाएं, ठीक है। इसके बाद आता है गद्यांश और पद्यांश और एक एक वाक्य लिखिए, तो ये सभी जो हैं आपको पढ़ के बन जाएगा। आप इनकी प्रिपरेशन अच्छे से ना भी करें तो कल आपको बन जाएगा। इनकी ट्रिक होती है, आप अच्छे से देख लें तो आपको अच्छे से बनेगा। इसके बाद अब आता है बीसवें नंबर का क्वेश्चन, इनमें संदर्भ प्रसंग हमको व्याख्या करना है, तो ये आप बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाएं। आप इन दोनों में से एक पढ़ लें जो कि फंसेगा ही फंसेगा, ठीक है। इसके बाद आता है इक्कीसवें नंबर का प्रश्न, इसमें से हमको गद्यांश की संदर्भ प्रसंग व्याख्या करना है, ये हो जाएगा। इसके बाद आप देख लें कि बाईसवें नंबर का क्वेश्चन क्या है, नगर निगम अधिकारी को नियमित जल आपूर्ति करवाने हेतु आवेदन पत्र या अपनी छोटी बहन को पत्र लिखकर मोबाइल फ़ोन का सीमित प्रयोग किस प्रकार करना है ये समझाना है। तो ये आवेदन पत्र आपने तैयार कर ही लिए होंगे और अगर नहीं किए हैं तो आप एक बार अच्छे से पढ़ लें, आपको बनेगा ही बनेगा। और रूपरेखा बनाकर निबंध लिखिए, तो इनमें से जितने भी निबंध आए हैं आप इनमें से चार निबंध भी अच्छे से पढ़ लेंगे तो कल फंसेगा ही फंसेगा। और सभी निबंध को किस तरीके से लिखना है ये हमारे चैनल में बताया गया है। दो लाख व्यू भी हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो उनको सबसे पहले देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको सभी पेपर के इसी तरह सैम्पल पेपर मिलते रहेंगे। आप अगर उनको हल करके जाते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो इस तरीके से हमारे वीडियो कंप्लीट होता है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरीके के यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.